दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आज की बड़ी खबर मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, जहां पर जानेंगे राहुल गांधी की शाह के खिलाफ कोर्ट में बड़ी जीत हुई है। जज ने दी है बड़ी राहत राहुल गांधी को। यात्रा से पहले राहुल गांधी को गिरफ्तार करवाने की थी तैयारी। विस्तार से जानते हैं आगे। रिटायर्ड होते ही सुप्रीम कोर्ट के जज इंडिया गठबंधन पे दिया है बड़ा बयान, मचा हड़कंप, विपक्ष के समर्थन में उतरे सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज। अभी रिटायर्ड हुए थे दोस्तों, सीजीआई ने भी उनके रिटायरमेंट पर बड़ी बातें कही थी। वहीं दूसरी तरफ टीएमसी का खुलासा, पश्चिम बंगाल में ईडी पर की टीम पर हुए हमले में बीजेपी के लोगों का हाथ है, उनके इशारे पर हुआ है पूरा कांड। राजस्थान में एक बची हुई सीट पर उपचुनाव दोस्तों संपन्न हुआ है, मतदान पूर्ण हो गया, ईवीएम में कैद हुआ है, कौन जीतेगा उपचुनाव। रिटायर्ड होते ही सुप्रीम कोर्ट के जज ने कर दिया है बड़ा खुलासा, विपक्ष के समर्थन में उतरे हैं सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज। जी हां दोस्तों, मोदी सरकार को लेकर क्या सोचते हैं सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज संजय किशन कौल, पूरी खबर जानते हैं। वर्तमान सरकार को लेकर उन्होंने चिंता जाहिर की है। दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के जज संजय किशन कौल बीते साल दिसंबर माह में रिटायर हुए थे। अब उनका एक बड़ा बयान निकल के आया है, जहां पर उन्होंने विपक्ष को यहां पे बड़ी नसीहत दी है। कहें तो एक तरीके से उन्होंने मोदी सरकार को निशाने पर लिया है। संजय किशन कौल का ये बयान पहला नहीं है, इससे पहले भी वह अपने रिटायरमेंट के समय कह चुके हैं कि जजों को निष्पक्ष तरीके से बिना किसी के दबाव में काम करना चाहिए, क्योंकि उन्हें संवैधानिक संरक्षण प्राप्त है। जस्टिस संजय किशन कौल ने आगे बातचीत में कमजोर विपक्ष के नुकसानों को रेखांकित किया है। उन्होंने कहा कि जब विपक्ष कमजोर हो जाता है तो एक अलग तरह की समस्या उत्पन्न होती है, जैसा आजकल है। जब गठबंधन की सरकारें होती थीं तो बैलेंसिंग यहाँ पे ज्यादा होती थी, अलग-अलग विचारों को ज्यादा सुना जाता था। जब एक सरकार ज्यादा मैंडेट यानी पूर्ण बहुमत के साथ सत्ता में बार-बार आती है तो वह समझने लगती है कि वह जो चाहे वह करे। विपक्षी दल कहते हैं उनकी बात को भी सुना जाना चाहिए, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हो रहा है। पूर्व जज संजय किशन कौल का बड़ा बयान दोस्तों आया है। तो वहीं झारखंड से राहुल गांधी को मिली है बड़ी राहत। झारखंड हाई कोर्ट से राहुल गांधी को मिल गई राहत, बीजेपी को झटका, अमित शाह के खिलाफ अमर्यादित टिप्पणी मामले में नहीं होगी पीड़क कार्रवाई। झारखंड हाई कोर्ट ने congress के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष और केरल के वायनाड से लोकसभा सांसद राहुल गांधी को बड़ी राहत दी है। हाई कोर्ट ने आज इस संबंध में दायर याचिका पर सुनवाई के बाद केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह के खिलाफ उनके द्वारा जो टिप्पणी की गई थी उसमें राहुल गांधी के खिलाफ पीड़क कार्रवाई पर रोक लगाई। जस्टिस अंबुजनाथ की कोर्ट ने राहुल गांधी के खिलाफ दायर मानहानि मामले में सुनवाई करते हुए निचली अदालत के फैसले को यहाँ पे दोस्तों रिकॉर्ड जमा करने का आदेश दिया है। बता दें कि 2018 में दिल्ली में congress का महाधिवेशन हुआ था।
इसमें राहुल गांधी ने अमित शाह को लेकर कुछ टिप्पणी कर दी थी, जिसे बीजेपी ने दोस्तों मानहानि का मामला बना के कोर्ट में पेश किया और इस पर अब सुनवाई जारी है। आपको बताते चलें, राहुल गांधी के खिलाफ 2019 में ये मुकदमा दर्ज कराया गया था। जब से गुजरात के कोर्ट से राहुल गांधी को सजा मिली है, तब से इस प्रकार के मामले कुछ ज़्यादा ही बढ़ गए हैं। राहुल गांधी के खिलाफ आए दिन नया मानहानि मामला दायर हो रहा है। आपको बताते चले, राहुल गांधी की तो गिरफ्तारी तक की तैयारी हो गई थी, कोर्ट में वह पेश नहीं हो रहे थे, जिस पर हाई कोर्ट ने उन्हें बड़ी राहत दी है। दोस्तों, इसी के साथ एक बड़ी खबर निकल के आ रही है उत्तर प्रदेश से। यूपी में बीजेपी को एक और झटका लगने वाला है। दोस्तों, सोनभद्र के विधायक की यहाँ पे पहले विधायकी गई, सजा हुई। यूपी में बीजेपी के एक और एमएलए की विधायकी पर लटकी तलवार कोर्ट ने सुनाई है दो साल की सजा। बहराइच से बीजेपी विधायक सुरेश्वर सिंह को दो साल की सजा सुना दी गई है। सुरेश्वर पर 21 साल पहले एसडीएम को धमकी देने का मामला दर्ज किया गया था। दो साल की सजा से उनकी विधायकी पर तलवार लटक गई है दोस्तों। दोस्तों, टीएमसी नेता के घर रेड डालने पहुँची ईडी टीम की यहाँ पर जम के कुटाई कर दी गई। 200 लोगों ने हमला किया है, गाड़ियाँ तोड़ी गई हैं पश्चिम बंगाल में। अब इस पे राजनीति तेज होती जा रही है। आपको बताते चले, टीएमसी ने तो आरोप लगाए हैं कि भाजपा के इशारे पर यह सब हुआ है और उसके ही आदमियों ने किया है। ईडी पर हुए हमले के लिए टीएमसी ने भाजपा को जिम्मेदार ठहराया। कहा, विपक्षी दल लगातार जनता को भड़का रहा है। भाजपा के आदेश पर केंद्रीय एजेंसियों और केंद्रीय बल सिर्फ़ तृणमूल को अपमानित करने के नाम पर विभिन्न इलाकों में जाकर तलाशी अभियान चलाती हैं। टीएमसी ने दावा किया कि बंगाल में इस तरह की घटनाओं की एक श्रृंखला बन गई है। बीजेपी राज्य सरकार को बदनाम करने के लिए ये सब कर रही है, ये टीएमसी ने कहा है। महाराष्ट्र से अपडेट आ रही है, जहाँ पर ईडी ने की है बड़ी कार्रवाई। शरद पवार के पोते और विधायक रोहित पवार के बारामती एग्रो पर ईडी का छापा, छह जगहों पर जाँच शुरू हो गई है। दोस्तों, एनसीपी में अजीत पवार की जगह रोहित पवार ने ले ली है। रोहित अब शरद पवार को मज़बूत कर रहे हैं। रोहित आजकल ज़बरदस्त मेहनत कर रहे हैं और उनकी सभाओं में भारी भीड़ भी जुट रही है। और इसी के पूरे मामले को देखते हुए बीजेपी एकदम से एक्टिव हो गई, ईडी को छोड़ दिया, आगे कर दिया है। और अब रोहित को सबक सिखाने के लिए उनसे जुड़ी एक कंपनी पर ईडी ने छापेमारी शुरू कर दी है। सरकार ने एक तरफ़ एनडीए में शामिल अजीत पवार के करप्शन की सारी फाइलें बंद कर दी, वहीं अब रोहित पवार को टारगेट शुरू कर दिया है। उन्हें टारगेट बनाया गया है। मकसद साफ़ है, रोहित चुनाव से दूर हो जाए पर लगता है रोहित को टारगेट करना यहाँ पे सरकार को महँगा साबित हो सकता है। लोग कह रहे हैं कि छापेमारी के बाद रोहित की सभाओं में दोगुनी भीड़ होगी।
सुप्रीम कोर्ट से अपडेट है दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने शाही ईदगाह को कृष्ण जन्मभूमि घोषित करने की पीआईएल को खारिज कर दिया, याचिकाकर्ता को फटकार लगाई है। कोर्ट ने कहा कि मुकदमेबाजी की अधिकता नहीं होनी चाहिए, इसे पीआईएल के तौर पर दायर किया गया, इसलिए खारिज करते हैं। यह अपडेट निकल के आई है दोस्तों, इसी के साथ अगली बड़ी खबर की तरफ़ बढ़ते हैं। अपडेट आ रही है करणपुर विधानसभा उपचुनाव को लेकर। राजस्थान में दोस्तों उपचुनाव संपन्न हुए हैं और नतीजे 8 जनवरी को आएँगे। यहाँ से बीजेपी उम्मीदवार को चुनाव जीतने से पहले ही राज्य मंत्री स्तर का दर्जा दे दिया गया, उन्होंने शपथ ले ली। लेकिन अगर हारते हैं इनके बीजेपी के उम्मीदवार तो इनकी बहुत ही बड़ी किरकिरी होगी, क्योंकि इतिहास में पहली बार है जब किसी बिना जीते हुए प्रत्याशी को पहले से ही मंत्री बना दिया गया हो। यह अपडेट निकल के आई है, आठ जनवरी को नतीजे आएँगे दोस्तों, जो आप तक पहुंचाएँगे सबसे पहले वही है। इसी के साथ एक और बड़ी खबर आ रही है, आम आदमी पार्टी ने दिल्ली महिला आयोग की मौजूदा अध्यक्ष स्वाति मालीवाल को राज्यसभा भेजने का फैसला किया है। स्वाति मालीवाल पहली बार राज्यसभा सदस्य बनेंगी। और वहीं दोस्तों दिल्ली की तीन सीटों में से एक पे स्वाति माल हो जाएँगी। आम आदमी पार्टी ने अपने मौजूदा सांसद एनडी गुप्ता को दोबारा राज्यसभा भेजने का फैसला लिया है। दूसरी सीट इनके खाते में जाएगी और तीसरी संजय सिंह जो जेल में है फ़िलहाल, उन्हें दोबारा राज्यसभा भेजेगी आम आदमी पार्टी। आम आदमी पार्टी की पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी ने इसकी मंजूरी दे दी है। ये दोस्तों बड़ी खबरें थी आज के सभी मुख्य समाचार जो इस वीडियो में आप तक पहुंचाए हैं। वीडियो आपको पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों तक भी वीडियो को ज़रूर पहुंचाइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।